साल 2022 खत्म हो चुका है और साल 2022 की क्या उपलब्धियाँ पर्यावरण के क्षेत्र में रही हैं उन्हें हम लोग एक एक करके देख लेते हैं। और याद रखिए, अगर आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं, स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं या वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ से डायरेक्ट ही क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछ लिए जाएंगे। और रिपोर्टों से, इंडेक्स से आप देखते हैं कि क्वेश्चंस पूछ ही लेता है। तो सबसे पहले बात आती है आद्य भूमि की। किसकी? आद्य भूमि की। तो वर्ष 2022 में भारत के 26 आद्य आर्द्र भूमियों को क्या मिला है? रामसर स्थल के रूप में चिन्हित किया गया है। ये आर्द्र भूमि होता क्या है, ये भी तो सवाल उठता है। आर्द्रभूमि ऐसे क्षेत्र होते हैं जहां जल, पर्यावरण और संबंधित पौधे व पशु जीवन को नियंत्रित करने वाला प्राथमिक कारक होता है। और आर्द्रभूमि को इस प्रकार परिभाषित किया गया है, स्थलीय और जलीय पारिस्थितिकी प्रणालियों के बीच संक्रमणकालीन भूमि जहां जल आमतौर पर सतह पर होता है या भूमि उथले पानी से ढकी होती है, उसी को आर्द्रभूमि कह देते हैं। और जिससे देश में अब कुल रामसर स्थलों की संख्या 75 हो गई है। ये देखिए बदलती रहती है संख्या, बढ़ती रहेंगी, तो आप लोग जब भी पेपर देने जा रहे हैं उस समय पढ़ लीजिएगा। रामसर संधि आर्द्रभूमि के संरक्षण और कुशलता से उपयोग के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है और इसका नाम कैस्पियन सागर पर ईरानी शहर रामसर के नाम पर रखा गया है, जहां 2 फरवरी 1971 को संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे। एक आप देखेंगे चक्रवात, वम चक्रवात। क्रिसमस से ठीक पहले आर्कटिक महासागर से आ रही खतरनाक बर्फीली हवाओं ने अमेरिका समेत पड़ोसी देशों में कोहराम मचा रखा है और बहुत सारे लोगों की अमेरिका में आपने देखी होगी इसके कारण डेथ भी हुई है। और इन तेज बर्फीले हवाओं को बम चक्रवात नाम दिया गया है। दरअसल बम चक्रवात की घटना तब घटती है जब वायुदाब एकाएक नीचे गिर जाता है और इसमें जब तेजी से दो वायु राशियों के बीच दाबांतर बढ़ने लगता है तो इस प्रक्रिया को बॉम्बोजेनेसिस कहते हैं। और इस प्रक्रिया के तहत वायु दाब 24 घंटे के अंदर 24 मिलीबार या उससे अधिक स्तर तक नीचे गिर जाता है और 100 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से बर्फीले हवाएं चलने लगती हैं। और वैज्ञानिकों के मुताबिक वायुदाब की यह स्थिति तब बनती है जब गर्म हवा का द्रव्यमान ठंडी हवा के द्रव्यमान से टकराता है और जिससे भारी बारिश और हिमपात लाने वाला डिप्रेशन बन जाता है। और ये चक्रवात आमतौर पर सर्दियों के महीने में आते हैं और भारी तबाही भी मचाते हैं।
एक आप देखेंगे फुजुवारा इफेक्ट, ये क्या है? ये सितंबर 2022 में पश्चिमी प्रशांत महासागर में दो उष्णकटिबंधीय चक्रवातों सुपर टाइफून हिमानोर और गार्डो पर फुजीवारा इफेक्ट देखा गया। और आपको बता दूं कि अमूमन एक ही समय में और एक ही महासागर क्षेत्र में विकसित होने वाले उष्णकटिबंधीय तूफानों के बीच 1400 किलोमीटर से कम दूरी पर उनके केंद्रों के बीच की किसी भी तरह की अंतःक्रिया को फुजीवारा प्रभाव के रूप में आप जानते हैं। यानी दोनों तूफानों, तूफान एक दूसरे को किस तरह से प्रभावित करते हैं, यही फुजीवारा प्रभाव कहलाता है। चीता पुनर्वास परियोजना, ये आप लोगों ने सुना होगा, उस समय काफी चर्चा भी हुई थी जब आपने देखा है कि मध्य प्रदेश के कूनो राष्ट्रीय उद्यान में चीते लाए गए हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने 17 सितंबर को मध्य प्रदेश में श्योपुर जिले के कूनो राष्ट्रीय उद्यान में 8 चीतों को प्राकृतिक आवास में छोड़ा है। और प्रोजेक्ट चीता एक राष्ट्रीय परियोजना है जिसमें राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण और मध्य प्रदेश सरकार शामिल है। और चीता पुनर्वास परियोजना के लिए मध्य प्रदेश के कूनो राष्ट्रीय उद्यान को ही चुन, चुने जाने के पीछे यही कारण है कि नामीबिया और कूनो नेशनल पार्क की जलवायु में काफी समानता रहेगी। और ये नामीबिया से लाए गए हैं, अफ्रीका महाद्वीप से। चीता स्थल पर सबसे तेज दौड़ने वाला पशु है और जिसे उन्नीस सौ बावन में भारत में विलुप्त घोषित कर दिया गया था। एक बार आप लोग मध्य प्रदेश को देख लीजिए, ये मध्य प्रदेश है, भोपाल इसकी राजधानी, 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। इसकी सीमा छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र से लगती है, ठीक है। और विधानसभा में 230 सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में 29 सीटें आपको देखने को मिलेंगी। बोमा तकनीक, ये क्या है? बोमा तकनीक की बात करें तो अफ्रीका में इस्तेमाल होने वाली इस अनोखी तकनीक का भारत के केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान में प्रयोग किया गया है और इस तकनीक का प्रयोग जंतुओं के पुनर्वास के लिए किया जाता है। बोमा कैप्चरिंग तकनीक जंगली जीवों के स्थानांतरण की प्रक्रिया है और जिसमें फनल या भी आकार बोमा के बाड़ में जानवरों को प्रवेश कराते हैं और जानवरों को भ्रमित करने के लिए बोमा में घास की चटाई और हरे रंग के जाल लगाए जाते हैं और इस प्रक्रिया में जानवरों को किसी प्रकार का नुकसान नहीं पहुंचता। और इस तकनीक का सर्वप्रथम प्रयोग अफ्रीका में जंगली कुत्तों की संख्या को प्रबंधित करने के लिए किया गया था। अब आप लोग कहोगे कि ये केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान का है, तो ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये आपका राजस्थान में है एक, ठीक है, ये आप लोग याद रखिएगा। 1982 में स्थापित हुआ था ये। और राजस्थान को अगर आप लोग देखना चाहें तो देख लीजिए, ये राजस्थान है, जयपुर इसकी सीमा है, जयपुर इसकी राजधानी है राजस्थान की। और क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य है आपका राजस्थान, 3,42,239 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है। राज्यों में आप देखें गुजरात हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब से लगती है। विधानसभा में 200 सीटें हैं, राज्यसभा में 10 सीटें हैं, लोकसभा में 25 सीटें हैं, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। जब भी कोई राज्य किसी भी कारण से चर्चा में रहता है तो उसके बारे में एक सामान्य जानकारी रखा गई करिएगा, कई बार क्वेश्चंस पूछ लेता है।
टोंगा में ज्वालामुखी विस्फोट। साल की शुरुआत में टोंगा के दक्षिणी प्रशांत द्वीप में एक भयानक ज्वालामुखी विस्फोट हुआ। इस विस्फोट से प्रशांत महासागर के चारों ओर सुनामी लहरें उठी रही और टोंगा द्वीप समूह रिंग ऑफ फायर में मौजूद है, जो प्रशांत महासागर के बेसिन को घेरने वाली ऊंची ज्वालामुखी भूकंपीय गतिविधि की परिधि है। ज्वालामुखी देखिए, जिससे वो लावा निकलता है ना, उसी को आप लोग ज्वालामुखी कहते हैं। और आप देखते हैं कि भूकंप की बात करें तो भूमि भूमि के कांपने को आप लोग भूकंप कह देते हैं। और सेफ्टी बॉल, पृथ्वी का सेफ्टी बॉल भी कहते हैं ज्वालामुखी को। अगर आप सोचिए नीचे अगर लावा भरा हुआ हो, उसे अगर जगह ना मिले, अगर ज्वालामुखी के जरिए बाहर ना निकले, तो वो कई प्लेटों को नुकसान पहुंचा सकता है। आप देखेंगे राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस, तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने 2022 से शुरू करते हुए हर 5 अक्टूबर को राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस के रूप में मनाने का फैसला किया है और इसका उद्देश्य डॉल्फिन सर्वेक्षण के संबंध में लोगों में जागरूकता फैलाना। और आपको बता दूं कि डॉल्फिन डॉल्फिन स्वस्थ जलीय पारिस्थितिकी तंत्र के एक आदर्श संकेतक के रूप में काम करती है। आई यू सी एन की रेड लिस्ट में गंगा डॉल्फिन को लुप्त प्राय प्रजातियों की श्रेणी में भी रखा गया है। और मौजूदा वक्त में पानी का डायवर्सन, प्रदूषण और प्रवासों का आवासों का नष्ट होना इसके प्रमुख संकट हैं। ऐसे में इनका संरक्षण काफी जरूरी भी हो गया है। एक आपने देखा है सिंगल यूज प्लास्टिक पर बैन की बात हुई। सिंगल यूज प्लास्टिक के बढ़ते इस्तेमाल को रोकने के लिए केंद्र सरकार ने 1 जुलाई 2022 से इस पर बैन लगा दिया। सिंगल यूज प्लास्टिक की, जैसा कि इनके नाम से ही जाहिर है कि एक बार इस्तेमाल करने के बाद इसे फेंक दिया जाता है। इसका नतीजा ये होता कि जगह जगह आपको प्लास्टिक कचरे का अंबार देखने को मिलता है। अब दिक्कत यह है कि प्लास्टिक हजारों साल तक वातावरण में बने रहने रहते हैं, यानी नष्ट नहीं होते हैं, जिसके कारण जीव जंतु और पर्यावरण को भारी नुकसान होता है। लेकिन मुझे एक बात यहाँ समझ में नहीं आई। आप देखिए कि दुकानदारों को आपने रोका है कि आप प्लास्टिक सिंगल यूज प्लास्टिक की जो थैलियाँ हैं उनका उपयोग नहीं करेंगे। अरे आप देखिए जहाँ से बन रही हैं वहाँ आप लोग रोक लगाइए ना, क्योंकि अभी भी बाजार में मिल रही हैं, आप सभी जानते हैं। जब आप देखिए उत्पादन नहीं होगा उसका तो नीचे वितरित कहाँ से होगा, उपभोक्ता कहाँ से आएंगे। लेकिन हमारे यहाँ क्या होता है, नीचे से आप देखते हैं कि रोक लगाई जाती है। डूगांग, ये मानवीय गतिविधियों का सबसे ज्यादा असर दुनिया की जैव विविधता पर पड़ा है और इसमें कई प्रजातियां शामिल हैं। इसमें से एक डूगांग है। भारत की तटीय सीमा से लगी सागरों में पाई जाने वाली इस प्रजाति के संरक्षण के लिए देश का पहला डूगांग संरक्षण केंद्र स्थापित करने का फैसला लिया गया है। और आपको बता दूं कि डूगांग को समुद्री गाय भी कहा जाता है और इसकी आई यू सी एन स्थिति सुभेद है और इसे इन्हें शिकार, इनके पर्यावास का क्षय और मानवीय मत्स्य गतिविधियों से खतरा देखने को मिलता है। और आप देखिए पर्यावरण को हम ही नुकसान पहुंचा रहे हैं सबसे ज़्यादा।
द स्टॉकहोम सम्मेलन के 50 वर्ष, 1972 का संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सम्मेलन या द स्टॉकहोम स्टॉकहोम सम्मेलन ने 2022 में अपने 50 वर्ष पूरे कर लिए और इसी उपलक्ष्य में स्वीडन में स्टॉकहोम प्लस 50 सम्मेलन आयोजित किया गया। और स्टॉकहोम कन्वेंशन कानूनी रूप से बाध्यकारी एक अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन है। इसका मकसद पर्यावरण में उपस्थित कई स्थायी कार्बनिक प्रदूषकों को धीरे धीरे कम करना है। और इस कन्वेंशन में एक सौ तिरासी पार्टियां शामिल हैं, जिनमें एक सौ इक्यावन देशों ने इस कन्वेंशन पर हस्ताक्षर किए हुए हैं। भारत ने मई 2002 में इस कन्वेंशन पर हस्ताक्षर किए और जनवरी 2006 में इसका अनुसमर्थन भी किया था, तो भारत भी इसमें शामिल है। ये डेट आप लोग याद रखिएगा, कई बार पूछ लेता है। ये आप देखिए साल 2022 की जो महत्वपूर्ण रिपोर्ट, सूचकांक और सम्मेलन है पर्यावरण से जुड़े हुए, इन्हें भी आप लोग देख लीजिएगा। विश्व पर्यावरणीय प्रदर्शन सूचकांक 2022, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा विश्व पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 में भारत सबसे निचले पायदान पर रहा है। 180 देशों की रैंकिंग में भारत 18.9 के स्कोर के साथ 180वें स्थान पर है। हालांकि भारत के केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने संकेतकों, अनुमानों के अवैज्ञानिक तरीकों पर आधारित होने के कारण इस रिपोर्ट को खारिज भी किया है। क्या किया है? खारिज भी किया है। वर्ल्ड अगर वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की बात करें तो इसके बारे में बता देता हूँ। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, इसकी स्थापना की बात करें तो आप देखेंगे जनवरी 1971 में हुई थी। स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा आप लोगों को, तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। सबसे कम भारत को मिले हैं आप देखिए। और कुछ इसमें आप देखेंगे कि हमारा म्यांमार जो पड़ोसी है उसे 19.4 अंक मिले हैं, वियतनाम को 20.1 अंक मिले हैं, चीन को 28.4 अंकों के साथ 161वें स्थान पर है। चाइना पड़ोसी है ना हमारा चाइना, उसी की बात हो रही है। तो ये छोटी छोटी बातें भी याद रखिएगा इसमें। भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट 2021, ये आप देखते हैं दो साल में आती है। पर्यावरण एवं वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने सत्रहवीं भारत वन स्थिति रिपोर्ट जारी की है और इस रिपोर्ट को द्विवार्षिक रूप से भारतीय वन सर्वेक्षण द्वारा प्रकाशित किया जाता है। और रिपोर्ट के अनुसार भारत का कुल वन और वृक्ष आच्छादन अब 80.9 बिलियन हेक्टर मिलियन हेक्टर हो चुका है, जो देश के भौगोलिक क्षेत्रफल का चौबीस दशमलव बासठ परसेंट है। ये पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। और जो वर्ष 2019 में आप देखेंगे इक्कीस दशमलव सड़सठ से अधिक है, यानी कि बड़ा है। वन सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021 के मुताबिक वन क्षेत्र में अधिकतम बढ़ोतरी आंध्र प्रदेश में आप देखेंगे छह सौ सैंतालीस वर्ग किलोमीटर में दर्ज की गई है। इसके बाद तेलंगाना 632 वर्ग किलोमीटर, उड़ीसा में पाँच सौ सैंतीस वर्ग किलोमीटर, और रिपोर्ट के अनुसार इस वर्ष पूर्वोत्तर के राज्यों ने सकारात्मक परिणाम प्राप्त नहीं हुए। पर्यावरण में सबसे अधिक कमी पूर्वोत्तर के पांच राज्यों में अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम और नागालैंड में आप लोगों को देखने को मिली है। नीति आयोग की harnessing green hydrogen report. NITI Aayog आप सभी जानते हैं कि योजना आयोग को प्रतिस्थापित करके आया था कब? 2015 में। नीति आयोग ने think tank R M I India के सहयोग से harm harnessing green hydrogen opportunities for deep decarbonisation of India शीर्षक से अपनी रिपोर्ट प्रकाशित की है। और रिपोर्ट में नीति आयोग ने भारत में ग्रीन हाइड्रोजन के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए इसके उत्पादन पर जीएसटी और सीमा शुल्क को कम करने और छूट देने की सिफारिश की है। ग्रीन हाइड्रोजन वह गैस है जो पानी के इलेक्ट्रोलिसिस के माध्यम से उत्पन्न होती है। और मुझे लगता है कि आप लोग जानते होंगे कि हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन भी कहते हैं आप लोग, ठीक है। ग्लोबल अगली रिपोर्ट है कौन सी? यह है अगली global clean energy action forum 2022। Bharat ने अमेरिका के पीटर्सबर्ग में आयोजित global clean energy action forum 2022 में innovation road map of the mission integrated bio refinery के आरंभ करने की घोषणा की है। यह फॉर्म सातवें मिशन इनोवेशन और तेरहवें क्लीन एनर्जी एनर्जी मिनिस्टीरियल 2022 का संयुक्त सम्मेलन है। इसमें भारत का प्रतिनिधित्व डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने किया था। कॉप सत्ताईस ये सम्मेलन कहाँ हुआ? तो आप देखेंगे N N F U N F C C C यानी जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क अभिसमय का चौबीसवां कॉप चौबीस सम्मेलन सात से अठारह नवंबर 2022 के मध्य मिस्र के शर्म अल शेख में संपन्न हुआ। बैठक में लॉस एंड डैमेज नामक एक नए फंड की घोषणा की गई है और जिसके जलवायु परिवर्तन जलवायु परिवर्तन की समस्या को दूर करने की कोशिश की जाएगी। और इस तथ्य से भारत भी मैंगो अलायंस फॉर क्लाइमेट में शामिल कर लिया गया है। और देखिए यूएन की बात हो रही है तो संयुक्त राष्ट्र की बात होती है और जलवायु से आप लोग जानते हैं कि पूरी दुनिया प्रभावित है, हम आप ही नहीं है। यूनाइटेड नेशंस की बात करें तो 24 अक्टूबर 1945 में इसकी स्थापना हुई थी। न्यूयॉर्क शहर शहर यूएसए में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। इस तरह के जो अंतर्राष्ट्रीय संगठन है उनके बारे में आप लोग जरूर याद रखा करिएगा, उनसे क्वेश्चंस पूछ लेता है। साल 2022 के दौरान सुर्खियों में रहे वन्य जैव अभ्यारण्य देख लीजिए। कावेरी दक्षिण वन्यजीव अभ्यारण्य, वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की धारा छब्बीस ए एक बी के तहत कृष्णागिरी और धर्मपुरी के आरक्षित वनों में एक क्षेत्र को कावेरी दक्षिण वन्यजीव अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया गया है। यह तमिलनाडु का सत्रहवां वन्यजीव अभ्यारण्य है। कावेरी दक्षिण वन्यजीव अभ्यारण्य तमिलनाडु के कावेरी उत्तरी वन्यजीव अभ्यारण्य को पड़ोसी राज्य कर्नाटक में कावेरी वन्यजीव अभ्यारण्य से जोड़ता है। यह पैंतीस स्तनपायी प्रजातियों और दो सौ अड़तीस पक्षी प्रजातियों का घर है। एक बार आप लोग तमिलनाडु को देख लीजिए। ये आप देखिए तमिलनाडु है, इसकी राजधानी क्या है? चेन्नई है। इसकी सीमा कितने राज्यों से लगती है? तीन राज्यों से आप लोग देखेंगे।
और इसमें आप देखेंगे आंध्र प्रदेश शामिल है, कर्नाटक, केरल भी आपका शामिल है और चेन्नई इसकी राजधानी हो गई। आप देखेंगे विधानसभा की सीटों की बात करें तो दो सौ चौंतीस सीटें हैं, लोकसभा में उनतालीस सीटें हैं, राज्यसभा में अठारह सीटें हैं। एक लाख तीस हज़ार अंठावन वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। वहीं कर्नाटक की अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे बेंगलोर इसकी राजधानी है कर्नाटक की। और आप देखेंगे इसकी सीमा गोवा, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरल से लगती है। और यहाँ अगर आप लोग देखें तो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में इसे राज्य बनाया गया था। विधानसभा में दो सौ चौबीस सीटें हैं, विधान परिषद में पचहत्तर सीटें हैं, राज्यसभा में बारह सीटें हैं, लोकसभा में अट्ठाईस सीटें हैं। एक लाख इक्यानवे हज़ार सात सौ इक्यानवे वर्ग किलोमीटर में आपका कर्नाटक फैला हुआ है। एक काजूवेली पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु में बिल्लुपुरम, बिल्लुपुरम के पास स्थित काजूवेली, काजूवेली आर्द्रभूमि को पर्यावरण, जलवायु परिवर्तन और वन विभाग द्वारा सोलहवां पक्षी अभ्यारण्य घोषित किया गया है। यह अभ्यारण्य पूर्वी तट के साथ बंगाल की खाड़ी के निकट स्थित काजूवेली वेटलैंड पुलीकट झील के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा ब्रेक, ब्रेकिस वाटर लेक माना गया जाता है। ए फंसड़, फंसड़ वन्यजीव अभ्यारण्य हाल ही में महाराष्ट्र के रायगढ़ जिले में स्थित फंसड़ वन्यजीव अभ्यारण्य में गिद्धों की संख्या कम होने पर उनके लिए खाद्य केंद्र स्थापित करने का निर्णय लिया है। गैर लाभकारी संगठन ग्रीन वर्क्स ट्रस्ट इसके निर्माण सहयोगी संस्था है। और चलिए महाराष्ट्र को देख लीजिए, ये कहाँ है, किस कारण चर्चा में रहे, ये आप लोग जरूर याद रखा करिएगा। इसमें महाराष्ट्र की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि मुंबई इसकी राजधानी है। और आप देखेंगे कि इसकी पड़ोसी राज्यों में गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटक और गोवा देखने को मिलेगा। विधानसभा में दो सौ अट्ठासी सीटें हैं, विधान परिषद में अठहत्तर सीटें हैं, राज्यसभा में उन्नीस सीटें हैं, लोकसभा में अड़तालीस सीटें हैं। तीन लाख सात हज़ार सात सौ तेरह वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। क्षेत्रफल में तीसरे नंबर पर है आपका महाराष्ट्र, पहले पर राजस्थान, दूसरे पर मध्य प्रदेश, तीसरे पर महाराष्ट्र का नंबर आता है। केरल में एशिया का सबसे बड़ा एटलस, दक्षिण भारतीय राज्य केरल में अपना पहला scientific world, world atlas launch किया है। यह वर्ल्ड एटलस भौगोलिक विस्तार के हिसाब से एशिया का सबसे बड़ा वर्ल्ड एटलस है, जिसमें पच्चीस हजार चेकलिस्ट का कब्जे, कवरेज है। चलिए केरल चलते हैं एक बार, यहीं से केरल के भी दर्शन कर लेते हैं। ये आप देखेंगे आपको केरल दिखाई दे रहा है, तिरुवनंतपुरम इसकी राजधानी। इसकी सीमा आप देखेंगे कि तमिलनाडु और कर्नाटक दो राज्यों से लगती है, ठीक है। और इसे आप देखेंगे कि विधानसभा में एक सौ इकतालीस सीटें हैं, राज्यसभा में नौ सीटें हैं, लोकसभा में बीस सीटें हैं। अड़तीस हजार आठ सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर में आपका केरल फैला हुआ है। फिर आप देखेंगे अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य, ये पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जिले में अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य की सीमा के आस आसपास चार सौ चौवन दशमलव पैंसठ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य पर्यावरणीय संवेदनशील क्षेत्र घोषित किया गया है।
और आस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य की स्थापना लुप्त प्राय प्रमुख प्रजातियों कस्तूरी मृग और उनके आवास की रक्षा के लिए की गई है। अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य को मस्क डियर पार्क के नाम से भी जाना जाता है। और तमिल, आप लोग उत्तराखंड की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश से अलग करके बनाया गया था। इसकी सीमा चाइना, नेपाल से लगती है और राज्यों में हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश से लगती है। विधानसभा में सत्तर सीटें हैं, राज्यसभा में आपकी तीन सीटें हैं, लोकसभा में पांच सीटें हैं। ये आप देखेंगे कड़ाबुर फॉरेस्ट रिजर्व, ये आप देखेंगे कि तमिलनाडु सरकार द्वारा कड़ाबुर फॉरेस्ट रिजर्व में भारत की पहली स्लेंडर लोरिस अभ्यारण्य को अधिसूचित किया गया है। स्लेंडर लोरिस छोटे निशाचर स्तनधारी हैं जो आमतौर पर पेड़ों पर रहते हैं। इनकी दो प्रजातियां होती हैं, श्रीलंका में पाए जाने वाले रेड स्लेंडर लोरिस और भारत में पाए जाने वाला ग्रे स्लेंडर स्लेंडर लोरिस। ये आप देखिए कि श्रीलंका भी पड़ोसी है, मन्नार की खाड़ी, और आप देखते हैं कि पाक जलडमरू यहीं आप लोगों को देखने को मिलती है। 2022 में नए खोजे गए तमाम जंतुओं और संकटपन्न प्रजातियां देख लीजिए। भारत सकुआ map में शामिल हो गया है। मणिपुर चेरी ब्लॉसम की एक नई प्रजाति की खोज की गई है। चेरी ब्लॉसम या सकुआ जापान का राष्ट्रीय पुष्प है। इस खोज के साथ ही भारत सकुआ map में शामिल होने वाला अट्ठाईसवां देश बन गया है। खोजी गई इस नई प्रजाति का नाम दिल्ली विश्वविद्यालय के वनस्पति विज्ञानी प्रोफेसर डी दीना बंधु साहू के नाम पर प्रोनोस दीनाबंधु रखा गया है। ठीक है, और आप देखेंगे कि दीना बंधुना रखा गया है। और तमिल किसे मणिपुर को अगर हम लोग देखना चाहें तो ये मणिपुर है। इम्फाल इसकी राजधानी आप लोगों को देखने को मिलेगी। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा आप देखेंगे कि म्यांमार से लगती है मणिपुर की। और आप लोग राज्यों में देखें तो नागालैंड है, असम है और मिजोरम, तीन राज्यों से लगती है। किसकी? मणिपुर की। और आप देखेंगे कि यहाँ विधानसभा में साठ सीटें हैं, राज्यसभा में एक सीट है, लोकसभा में दो सीटें हैं और बाईस हजार तीन सौ सत्ताईस वर्ग किलोमीटर में आपका मणिपुर फैला हुआ है। रेड सैंडर्स रक्त चंदन संकटपन्न की सूची में शामिल किया गया है। रेड सैंडर्स यानी रक्त चंदन की लकड़ी जो अभी तक आई यू सी एन की रेड डेटा लिस्ट में नियर थ्रेडेंट के रूप में सूचीबद्ध थी, अब उसे संकटपन्न की सूची में डाल दिया गया है। यह भारत में सर्वाधिक तस्करी की जाने वाली लकड़ी है जो विश्व में केवल शेषाचलम की पहाड़ी सहित पूर्वी घाट में एक सीमित भौगोलिक क्षेत्र में पाई जाती है। अगली है the state of the world world's birds report. World life international की वार्षिक समीक्षा the state of world's birds ने चिंतित करने वाले आंकड़े प्रस्तुत किए। इसके अनुसार पक्षियों की दस हजार नौ सौ चौरानवे जीवित प्रजातियों में से अड़तालीस प्रतिशत की आबादी घट रही है। इसमें से सात सौ अंठानवे को विलुप्त प्राय, चार सौ साठ को लुप्त प्राय और दो सौ तेईस को गंभीर रूप से लुप्त प्राय की श्रेणी में रखा गया है। आप लोग देखते थे कि बहुत सारी छोटी छोटी चिड़िया, कीट पतंगे आप लोगों को देखने को मिलती थी पहले, अब वो भी नहीं दिखाई दे रही हैं।
विलुप्त तस्मानियाई टाइगर को फिर से जीवित करने की योजना। अमेरिका ऑस्ट्रेलिया के वैज्ञानिकों ने जीन एडिटिंग तकनीक का उपयोग करके 1930 के दशक में विलुप्त हो चुके थायलासिन और या तस्मानियाई टाइगर को पुनर्जीवित करने के लिए 15 मिलियन डॉलर की परियोजना शुरू की है। साल 1980 के दशक में ऑस्ट्रेलियाई मुख्य भूमि तस्मानिया और न्यू गिनी द्वीपों की इस मूल प्रजाति के विलुप्त होने की आधिकारिक घोषणा की गई थी। ये आप देखेंगे उन्नीसवा उन्नीसवा सम्मे सिटी सम्मेलन पनामा में आयोजित हुआ है। कहाँ? पनामा में। और भारत ने पनामा में हुए CITES convention of on international trade in endangered species के 19वें सम्मेलन में रेड क्राउन रूफ टर्टल को परिशिष्ट दो से परिशिष्ट एक में शामिल करने का प्रस्ताव रखा है। रेड क्राउन रूफ्ड टर्टल भारत की स्थानिक 24 प्रजातियों में से एक मीठे पानी में पाए जाने वाले कछुए की प्रजाति है, जो नेस्टिंग साइट्स वाली गहरी बहने वाली नदियों में पाए जाते हैं। और भारत के साथ साथ यह पछुआ बांग्लादेश और नेपाल में भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये आप देखिए बांग्लादेश है आपका, ये नेपाल है, दोनों हमारे पड़ोसी हैं। ये आप देखिए पहले पाकिस्तान का हिस्सा हुआ करता था बांग्लादेश, अब आप देखते हैं कि 1971 में भारत पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था, उसी समय ये आज़ाद हुआ था। तो ये कुछ पर्यावरण से जुड़ी हुई आप देखिए पुराने समय यानी कि 2022 की घटना है, इन्हें आप लोग याद रखिएगा। उपलब्धियां कह लीजिए, चाहे विलुप्तियां कह लीजिए, नुकसान कह लीजिए, क्योंकि जलवायु परिवर्तन हमारी ही देन है, हम लोगों की ही। आप देखते हैं हम लोग सबसे ज़्यादा छेड़छाड़ कर रहे हैं प्रकृति से, उसका खामियाजा सबसे पहले पक्षी, जानवरों और इस तरह की कीट पतंगों को देखना पड़ रहा है।